Assalamu alaikum class. Hope you all fine and in the best state of your health. जो आज का हमारा टॉपिक है वो है ट्रांसफार्मर्स, ठीक है। The transformer is a practical application of mutual induction. Transformer हमारे पास ट्रांसफार्मर हमारे पास म्यूचुअल इंडक्शन की प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है, ठीक है। जो हमारे पास प्रीवियस टॉपिक था वो म्यूचुअल इंडक्शन ही था, ठीक है। तो हमारे पास जो बेसिक प्रिंसिपल है ट्रांसफार्मर का वो म्यूचुअल इंडक्शन है। म्यूचुअल म्यूचुअल इंडक्शन आपके पास एक ऐसा फिनोमिना होता है जिसमें आप एक कॉइल के अंदर करंट की वेरिएशंस करवाते हो और एक सेकेंडरी कॉइल के अंदर, कॉइल बी उसको हमने बोला था, उसके अंदर इंड्यूस्ड करंट जनरेट हो जाती है, ठीक है। अब इसी फिनोमिना को हम ट्रांसफार्मर के अंदर उसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस देखेंगे, ठीक है। Transformers are used to increase or decrease AC voltage. So हम ट्रांसफार्मर्स को क्यों यूज़ करते हैं? अपनी जो एसी वोल्टेजेस है, अल्टरनेटिंग करंट वोल्टेजेस है, उनको इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करने के लिए, ठीक है। अगर हमने एसी वोल्टेजेस को इंक्रीज़ करना है तो उसके लिए हम ट्रांसफार्मर की एक टाइप है स्टेप अप ट्रांसफार्मर, वो यूज़ करेंगे। अगर हमने अपनी एसी वोल्टेजेस को डिक्रीज़ करना है तो उसके लिए हम स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज़ करेंगे, ठीक है। ये आप नेक्स्ट अपने इसी आर्टिकल में डिस्कस करेंगे हम। Usage of transformer is common because they change voltages with relatively little loss of energy. हम ट्रांसफार्मर को ज़्यादा क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि इसमें हमारे पास जो पावर डिसिपेशन होती है, जो एनर्जी का ज़िया है वो बहुत कम होता है, एनर्जी का जो लूज़ है वो बहुत कम होता है, जिसकी वजह से हम ट्रांसफार्मर को अपनी कॉमन है, इसकी जो एप्लीकेशन है हमारे घरों में कॉमनली भी बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। In fact many of the devices in our homes such as game system, printers and stereos use transformer for their working. हमारे घरों में बहुत ज़्यादा सिस्टम्स है जिसके अंदर हम ट्रांसफार्मर यूज़ करते हैं, ठीक है। हमारे जो रेफ्रिजरेटर्स होते हैं उन्हें उसमें भी हम ट्रांसफार्मर को यूज़ करते हैं कि अगर हमारे पास जो एसी वोल्टेजेस है वो ज़्यादा पीछे से आ जाए तो उसको कम कर देता है, और अगर कम हो तो उसको ज़्यादा कर देता है। मतलब हमारे पास जो उसका एनर्जी का डेसिपेशन है उसको कम करता है, मिनिमम रखता है बेसिकली, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे वर्किंग ऑफ अ ट्रांसफार्मर, ठीक है। यहाँ पे आप इस हेडिंग को मोल्ड भी कर सकते हैं, working and construction of a transformer, ठीक है। A transformer has two coils. Transformer की दो कॉइल्स होती हैं, जिस तरह आपकी म्यूचुअल इंडक्शन में भी दो कॉइल्स थी, कॉइल ए एंड बी, यहाँ पे भी ट्रांसफार्मर की दो कॉइल्स है, क्योंकि जो म्यूचुअल इंडक्शन का प्रिंसिपल है वो ट्रांसफार्मर के अंदर यूज़ हो रहा है, इसीलिए उसकी जो वर्किंग है थोड़ी आ, सारी सेम होगी। A transformer has two coils, इसकी दो कॉइल्स होती हैं, electrically insulated from each other, जो एक दूसरे से इलेक्ट्रिकली इंसुलेटेड होती है, मतलब वो एक दूसरे के साथ कनेक्ट नहीं होती, but wound around the same iron core, और एक ही आयरन कोर के ऊपर वाउंड की हुई होती है। जैसे ये देखिए आपके पास ये एक आयरन कोर है, ठीक है, और इसके अंदर ऊपर हमने दो वायर्स वाउंड की हुई हैं, ये और ये। ये वाली वायर को हमने प्राइमरी वायर बोला हुआ है, प्राइमरी कॉइल, एक ये सेकेंडरी कॉइल है, ठीक है।
One coil is called the primary coil, एक कॉइल को हमने प्राइमरी कॉइल का नाम दे दिया, and the other coil is called the secondary coil, और दूसरी कॉइल को हमने सेकेंडरी कॉइल का नाम दे दिया। Number of turns on the primary and the secondary coil are represented by NP and NS respectively. NP क्या है? Number of turns in P मतलब प्राइमरी कॉइल्स, और NS क्या है? Number of turns in secondary coil. ये देखिए जैसे आपके पास ये प्राइमरी कॉइल है, यहाँ ये जो नंबर ऑफ टर्न्स है, कितनी टर्न्स है? One two three four five, five turns है, उन्होंने फाइव टर्न्स लिखा हुआ है। ये हमारे पास एन पी है, एन पी यहाँ पे फाइव है। इसी तरह number of turns in secondary coil, अगर आप इसको काउंट करें तो ये ट्वेंटी टर्न्स है, तो मतलब हमारे पास एन एस जो number of turns in secondary coil है वो ट्वेंटी टर्न्स है। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं, when the primary coil is connected to a source of AC voltages, the changing current creates a changing magnetic field which is carried through the core to the secondary coil. अब हम क्या करेंगे, जो प्राइमरी कॉइल है उसको हमने एक अल्टरनेटिंग वोल्टेज के साथ कनेक्ट कर देना है, जिसकी वजह से इस कॉइल के अंदर करंट पास आउट करना स्टार्ट कर देगी। अगर इसके अंदर से करंट गुजरेगी तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगा और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस भी क्रिएट होंगी। वो जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो सेकेंडरी कॉइल के अंदर से पास करेगी और इसके अंदर induced EMF, induced voltage produce हो जाएगी। ठीक है, तो इसी बात को उन्होंने यहाँ पे इस तरह बताया हुआ है, when the primary coil is connected to the source of AC voltages, जब हम प्राइमरी कॉइल को एसी वोल्टेज के साथ कनेक्ट करेंगे, the changing current creates a changing magnetic field, तो जो करंट में चेंजेस है उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड में भी चेंज क्रिएट हो जाएगा, which is carried through the core to the secondary coil, और वो सेकेंडरी कॉइल के कोर के अंदर जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो जनरेट कर देंगे। In the secondary coil the changing field induces an alternating EMF, और सेकेंडरी कॉइल में एक मैग्नेटिक फील्ड के चेंज होने की वजह से हमारे पास एक अल्टरनेटिंग ईएमएफ जनरेट हो जाएगी। The EMF induced in the secondary coil called the secondary voltage is VS is proportional to the primary voltage VP. जो हमारे पास सेकेंडरी कॉइल है उसके अंदर जो वोल्टेज इंड्यूस हो रही है, ठीक है, उसको उन्होंने VS का नेम दिया दे दिया हुआ है और वो VS proportional है VP के, ठीक है। VS proportional है किसके? VP के। VS क्या है? Voltage produced in secondary coil, इसको आप इंड्यूस्ड वोल्टेज भी कहते हो, वो प्रोपोर्शनल है किसके? Voltage produced in primary coil, ठीक है। अगर प्राइमरी कॉइल के अंदर वोल्टेज हम नहीं देंगे, वोल्टेज जो हम प्राइमरी कॉइल को हमने पीछे से एसी वोल्टेज दिया था तो हमारे पास सेकेंडरी कॉइल के अंदर वोल्टेज इंड्यूस हो गई थी, तो अगर प्राइमरी कॉइल के अंदर वोल्टेज हम नहीं देंगे प्राइमरी कॉइल को तो सेकेंडरी कॉइल के अंदर भी वोल्टेज इंड्यूस नहीं होगी। इसीलिए हमारे पास जो सेकेंडरी कॉइल के अंदर वोल्टेज है वो डिपेंड करती है वीपी के ऊपर, प्राइमरी कॉइल के अंदर जो वोल्टेज है उसके ऊपर, ठीक है।
जी आगे देखें, द सेकेंडरी वोल्टेज जो वी एस है is also depend on the ratio of the number of turns on the secondary coil which is called the N S to the number of turns on the primary coil which is called N P. ठीक है, जो हमारे पास डिपेंडेंस ऑफ वी एस है, मतलब जो सेकेंडरी वोल्टेज है उसकी डिपेंडेंस दो चीज़ों पे है, वी पी के प्राइमरी कॉइल के अंदर कितनी वोल्टेज है और सेकंड क्या है number of turns in secondary coil over number of turn in the primary coil, मतलब रेशियो है N S over N P की। तो हमारे पास जो इक्वेशन बन जाएगी वो ये बन जाएगी। आ, ये देखें अब हमने क्या पढ़ा था कि वी एस किसके प्रोपोर्शनल है, वी पी के। प्रोपोर्शनलिटी के साइन को इक्वालिटी के साइन में चेंज किया तो हमारे पास कोई कांस्टेंट टर्म्स आती है, ठीक है, तो हमारे पास वो कांस्टेंट क्या आ गई, N S over N P. ठीक है, और वैसे भी हमने पढ़ा था कि जो वी एस है वो दो चीज़ों पर डिपेंड करता है, वी पी के ऊपर और N S over N P के ऊपर। तो वी एस दो किन दो चीज़ों पर डिपेंड करता है, N S over N P, ratio of secondary secondary turns जो है ओवर प्राइमरी कॉइल के ऊपर जो टर्न्स थी वो, और वी पी के ऊपर। तो हमने इन दोनों का प्रोडक्ट ले लिया। उसके बाद जो वी पी है वो यहाँ पे क्या हो रहा है, डिवाइड मल्टीप्लाई, और इस साइड पे आके क्या हो जाएगा, डिवाइड। तो V S over V P is equals to N S over N P. पहले आप ये इक्वेशन लिख लें, उसके बाद ये एट देन ये, ठीक है। ओके, बाकी का टॉपिक हम अगले नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। ओके क्लास, अल्लाह हाफिज़।